Hello everyone, welcome to aspirants abode. SSC CGL 2023 का एग्ज़ाम आपका जुलाई मिड में स्टार्ट हो रहा है और आपको पता है कि प्री होगा, उसके बाद मेंस होगा। और अब तो मेंस में भी रीजनिंग आती है और CODING DECODING एक ऐसा चैप्टर है जो चाहे प्री हो चाहे मेंस हो, अगर एसएससी में आता है तो आपको कोई ना कोई क्वेश्चन तो ऐसा ज़रूर मिल जाता है हर साल जिसे देख के आपको लगता है कि इसमें कौन सा नया लॉजिक अब इंट्रोड्यूस किया गया है। तो CODING DECODING का जो लेवल है वो साल दर साल हाई होने लगा है 2019 से ही। और उसमें भी अगर मैं बात करूँ तो प्रीलिम्स की हर सेट में दो क्वेश्चन आपके आते ही आते हैं, जिसमें एक क्वेश्चन होता है लेटर टू लेटर का, तो एक क्वेश्चन होता है लेटर टू नंबर CODING का। और अगर वो letter to letter coding easy देते हैं तो letter to number coding tough देते हैं, और अगर letter to number coding tough देते हैं तो उसी शिफ्ट का जो लेटर टू लेटर CODING होता है वो थोड़ा सा ईजी दे देते हैं। लेकिन अगर टफ क्वेश्चन की बात करें तो लेटर टू नंबर अभी भी टॉप पर बना हुआ है। तो इस क्वेश्चन में पूरी तरीके से हम CODING DECODING के उन क्वेश्चंस की बात करेंगे जो 2021 और 2022 में आपके एग्जाम में आए, जिन्होंने एक से दो बार सोचने को हमें मजबूर किया कि इसमें कौन सा नया लॉजिक इंट्रोड्यूस किया गया है। और हाँ, बिल्कुल हमारा टारगेट है कि रीजनिंग में आपके 50 में से 50 नंबर आए प्रीलिम्स में, और मेंस में भी आप अच्छा करके दिखाएं। तो ये वीडियो आपके लिए सच में बहुत बेनिफिशियल रहने वाला है। इसमें मैं आपको बताऊंगी कि कैसे अप्रोच करते हैं CODING AND DECODING के क्वेश्चन को। CODING AND DECODING का क्वेश्चन तुक्का मार के नहीं, एक सही अप्रोच के साथ अगर सॉल्व किया जाए तो थोड़ा सा टाइम भले एक्स्ट्रा लगे, लेकिन आपका क्वेश्चन सॉल्व जरूर होगा और पेपर में आपका क्वेश्चन छूटेगा नहीं। तो इस वीडियो में ज़्यादा क्वेश्चन 2022 के हैं, लेकिन एक से दो क्वेश्चन आपको 2021 के भी मिलेंगे, ऐसे जो वाकई में अभी तक के CODING AND DECODING के हिस्ट्री में जो कि सीजीएल में आया है सबसे ज़्यादा टफ क्वेश्चन माने गए हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि कौन-कौन से लॉजिक के बारे में हमें सोचना है, क्योंकि सवाल यही उठता है कि अगर हमारे सामने क्वेश्चन आया है तो हमारा दायरा क्या है, कहाँ तक लॉजिक के बारे में हमें सोचना है। तो यहाँ पे हम आपको पहले बताते हैं कि जब लेटर टू नंबर CODING आती है तो वो भी दो तरीके की आती है। अब आप बहुत ध्यान से सुनिएगा और बहुत अच्छे से समझिएगा, तो इसके बाद CODING AND DECODING के इस तरह के क्वेश्चंस में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो लेटर टू नंबर CODING जब आपकी सीजीएल के पेपर में आती है तो दो तरीके की आती है। एक आप देख रहे हैं when one number is given for a word, जब एक वर्ड के लिए एक नंबर असाइंड हो। फॉर एग्जाम्पल आपसे कहा जाए कि लॉस का कोड क्या है 47, या आपसे कहा जाए कि क्रो का कोड क्या है 64 है, इस तरह के क्वेश्चन। और एक होते हैं आपके क्वेश्चन जहां पे हर एक लेटर के लिए आपके जो है नंबर्स वो क्या होते हैं, असाइन होते हैं, कुछ इस तरीके के, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन को डील करने का अलग अप्रोच होता है और इस तरह के क्वेश्चन को डील करने का अलग अप्रोच होता है। तो हम जो बात कर रहे हैं, ये लॉजिक जो आपके सामने लिखे हुए आपको दिख रहे हैं, ये लॉजिक इस तरह के क्वेश्चन के लिए है। सो डियर स्टूडेंट्स, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, कैसा क्वेश्चन, जब एक पूरे वर्ड के लिए एक नंबर असाइंड हो, आपको सबसे पहले तो ये देखना है कि कहीं जो नंबर असाइंड है वो किसी का क्यूब या किसी का स्क्वायर तो नहीं है, ये आप ध्यान दीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए क्रो में आपका कोड क्या लिखा है, 64। अब 64 8 का स्क्वायर भी है, 4 का क्यूब भी है, तो आपका दिमाग जाएगा ना कि क्रो वर्ड में चार अक्षर है तो चार का क्यूब कर दिया और 64 आ गया। और ये क्वेश्चन अपने मन से यहाँ मैंने नहीं लिखा है, 2021 में 13 अगस्त का ये क्वेश्चन है, यू कैन गूगल इट। तो अगर इस तरह का क्वेश्चन आए और वहां पे आपको क्यूब या स्क्वायर दिखेगा तब तो आपको पता है कि उन्होंने क्यूब किया है या स्क्वायर किया है। अब क्यूब या स्क्वायर किसका करेंगे, या तो टोटल नंबर ऑफ लेटर का, है ना, एक शब्द में कितने अक्षर हैं उसका क्यूब कर देगा या उसका स्क्वायर कर देगा। और ये भी कर सकता है कि एक शब्द में कितने वॉवेल हैं या फिर एक शब्द में कितने कॉन्सोनेंट हैं उसका भी स्क्वायर या क्यूब कर सकता है। हालांकि इस तरह के क्वेश्चन आपको देखते ही पहचान में आ जाएंगे, क्योंकि आप देखोगे कि जो कोडिंग है उसमें किसी ना किसी का स्क्वायर या क्यूब लिखा रहेगा। अब आते हैं असली लड़ाई पे। अगर स्क्वायर या क्यूब नहीं है तो क्या अप्रोच होना चाहिए? तो देखते ही सबसे पहला अप्रोच आपका ये होगा कि जो वो वर्ड है उसके जो लेटर्स हैं उसकी प्लेस वैल्यू को आप जोड़ोगे। अब जोड़ने के बाद या तो बस सीधे सीधे जोड़ने पे आंसर आ जाएगा, और अगर नहीं आता है तो आपको उसमें ऐड करना है या मल्टीप्लाई करना है टोटल नंबर ऑफ लेटर से या टोटल नंबर ऑफ वॉवेल से या total number of consonant in the word. बहुत ध्यान से। और अगर ऐसा करने पे आंसर नहीं आए तो आपका सेकंड अप्रोच क्या होना चाहिए कि आप उन अक्षरों के अपोजिट को जोड़िए और फिर उसमें जोड़िए या गुणा करिए टोटल नंबर ऑफ लेटर या टोटल नंबर ऑफ वॉवेल या टोटल नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट। तो ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर इस तरह के क्वेश्चन आए तो आपको फिलहाल यही अप्रोच करना है, आपका आंसर आ जाएगा। और क्वेश्चन अभी आपको सामने मिलेगा, आगे चल के आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। पहले हम लॉजिक की बात कर लेते हैं। ये उस तरह के लॉजिक है जब आपका क्वेश्चन उस तरीके से आएगा कि हर एक लेटर के लिए नंबर आपके असाइंड रहेंगे, तो आपको क्या-क्या चेक करना है। सबसे पहले आपको देखना है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि सीधे-सीधे उसकी प्लेस वैल्यू लिख दिया हो, जैसे कि क्रो है तो 3 लिख दिया हो, 18 लिख दिया हो, 15 लिख दिया हो और 23 लिख दिया हो, या फिर उसके अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू लिख दिया हो, जैसे कि 24 लिख दे, ओके, आपका 9 लिख दे, यहाँ पे 12 लिख दे या फिर यहाँ पे 4 लिख दे। और अगर ऐसा नहीं है तो और क्या हो सकता है, प्लेस वैल्यू या उसके अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू में कुछ जोड़ के या घटा के लिख सकता है। जैसे सी है लेकिन 3 ना लिखे 4 लिख दे, आर का 18 ना लिख के 19 लिख दे, ओ का 15 ना लिख के 16 लिख दे, या इसके अपोजिट में कुछ जोड़ दे या फिर कुछ क्या कर दे, घटा दे। क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ रहे हैं इस तरीके के। नेक्स्ट है arrange in alphabetical order then place, place value में प्लस या माइनस, बहुत चल रहा है ये। आपके 2021 में इसके दो क्वेश्चन आए थे और 2022 में भी इसके क्वेश्चन देखने को मिले।
जैसे कि एक क्वेश्चन आया था 2021 में आया था, आपको एक वर्ड दिया गया था और वर्ड आपका क्या था, पेमेंट, और पेमेंट का कोड आपका दिया गया था कुछ ऐसे ही था, सिक्स था, वन था, जीरो था, ठीक है, एटीन था, फिर फोर्टीन था, ऐसे करके कुछ था, एग्जैक्टली याद नहीं है। तो इसमें लॉजिक क्या था पता है, पहले पेमेंट के अक्षरों को ना उन्होंने क्या किया था, अल्फाबेट के ऑर्डर में लगाया था, ठीक है। पहले आपका ए हो गया, ई हो गया, फिर एम आ गया, एन आ गया, इस तरीके से अल्फाबेट के ऑर्डर में लगाया था। और उसके बाद उसमें सब में क्या किया था, प्लस फाइव, पहले तीन लेटर में प्लस फाइव, लास्ट के थ्री लेटर में माइनस फाइव किया था। 2021 का क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये इसी लॉजिक को यहाँ पे लिखा गया है। अगला है डिफरेंट लॉजिक फॉर वॉवेल और कॉन्सोनेंट। भाई ये तो बहुत चल रहा है, एक ही शब्द रहेगा लेकिन उसमें वॉवेल के लिए कुछ और करेंगे, कॉन्सोनेंट के लिए कुछ और करेंगे। और वॉवेल और कॉन्सोनेंट में भी एक नया लॉजिक आ गया है कि अगर ऐसा लेटर है जिसके सिंगल डिजिट की प्लेस वैल्यू है तो उसके साथ कोई दूसरा लॉजिक, और अगर डबल डिजिट की प्लेस वैल्यू है तो दूसरा लॉजिक। जैसे कि एक क्वेश्चन आया था, वर्ड था आपका हेल्दी, ठीक है। अब हेल्दी में क्योंकि एच आपका सिंगल लेटर रखता है तो एच का डबल कर दिया सिक्सटीन, लेकिन वाई आपका डबल लेटर रखता है तो वाई का पांच और दो जोड़ के क्या कर दिया, सात, ऐसा किया था। जैसे एल आपका बारह है तो दो और एक तीन, लेकिन अगर सिंगल है तो उसका डबल कर दिया है, ठीक है। तो ये हो गया। और देखिए क्या लॉजिक है, position value of vowel in vowel series. अगर आप कहीं पे ई का कोड दो देख रहे हैं ना तो परेशान मत होइएगा, यू का कोड पांच देख रहे हैं तो सोचिएगा मत कि यार यू पांच कैसे हो गया। एक नया लॉजिक है, नया नहीं पुराना ही कहेंगे अब तो, क्योंकि इक्कीस उन्नीस में अगर आ गया है 2019 2021 तो नया नहीं रह गया। देखिए आपका जो वॉवेल का सीरीज है उसमें भी तो वॉवेल्स का अपना एक प्लेस होता है, ए ई आई ओ यू में ए वन है, ई आपका टू है, आई आपका थ्री है, ओ आपका फोर है, यू आपका फाइव है। तो कहीं कहीं वॉवेल्स के लिए अल्फाबेट में वॉवेल की क्या प्लेस वैल्यू होती है वो ना लिख के वॉवेल की सीरीज में वॉवेल की क्या प्लेस वैल्यू होती है वो लिखा जाता है। नेक्स्ट है एस डी एन। अभी आपने देखा ना कि अगर पी है, पी की प्लेस वैल्यू सिक्सटीन है, छह और एक जोड़ के सात बना दिया गया, इसे बोलते हैं एस डी एन। एस डी एन का फुल फॉर्म होता है सिंगल डिजिट नंबर, ठीक है। दो अंक वाली संख्या के अंकों को जोड़ के सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करने को क्या बोलते हैं, एस डी एन बोलते हैं। तो ये आपका सारा का सारा लॉजिक है, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। अभी मैंने आपको बस एक एक लॉजिक ऐसे ही समझा दिया कि क्या होता है, है ना, एक क्लियर व्यू दिया है। बाकी आगे क्वेश्चन में ये सारे लॉजिक यूज होने वाले हैं, then you can understand them more clearly. चलिए अब हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन कब आया है ये नीचे मेंशन है, हर क्वेश्चन में हम बोलेंगे नहीं, आप खुद देख लीजिएगा ये क्वेश्चन कब आया है। अगर किसी क्वेश्चन में लिखा नहीं है तो भी वो मिस हो गया होगा मुझसे, बाकी वो होगा एग्जाम का ही क्वेश्चन।
अब देखिए आपका क्वेश्चन किस तरीके से आया, एक पूरे वर्ड के लिए एक नंबर असाइंड है। आपको एक ट्रिक हम और सिखाने वाले हैं, लेकिन पहले आप क्या करेंगे, आप ये देखिए आपके सामने कोड दिया है और कहा जा रहा है कि जो पेपर वर्ड है, पेपर का कोड कितना है 76। क्या करना था, अगर स्क्वायर या क्यूब वाले नंबर नहीं दिख रहे हैं तो आप सबसे पहले इनकी प्लेस वैल्यू को ऐड करिए। तो क्या आप ऐड करोगे, 16, 5, 16, 16, 5 और 18, यही है। तो आपका 16 तिया कितना हो गया 48, 18 और 5, 18 और 10 कितना हो गया 28 हो गया। तो 8 8 16, 4 2 6 और 1 7, सीधा सीधा आ गया। तो अगर सीधे सीधे जोड़ने पे आ जा रहा है, मतलब कि अच्छा एक बार ना अगले वाले में भी कंफर्म जरूर कर लीजिएगा, कई बार गुगली होती है, हालांकि यहाँ पे क्लियर है। जैसे ये 21 है, ये 21 है, ठीक है, 21 और 21 जोड़ा तो कितना आया 42 आया। सी भी हमारा दो बार है तो 3 दूना कितना हो गया 6 हो गया, 13 हो गया आपका एम, और 5 2 7 हो गया, और आर क्या हो गया 18 हो गया, 8 7 15, 3 18, 6 24, 25 26, सही है, 4 2 6 2 8, मतलब कि क्वालीफ्लावर के सारे लेटर्स को जोड़ के कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। बहुत इजी क्वेश्चन है। तो सी आपका 3 है, ए आपका 1 है, यू आपका 21 है, एल आपका 12 है, आई आपका 9 है, एफ आपका 6 है, एल आपका 12 है, ओ आपका 15 है, डब्ल्यू आपका 23 है, ई आपका 5 है और आर आपका 18 है। ठीक है, इसे आपको ऐड करना है सबको। तो कहाँ से शुरू करते हैं, यहाँ से कर लेते हैं। 20 हो गया, 23 हो गया, 23 और 5 कितना 28, 28 और 10 कितना हो गया 38, 38 और 8 कितना हो गया 46, 46 और 6 52, 52 10 62, 62 2 64, 64 74, 74 और 5 69, और 69 में 9 ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा सेवेंटी एट, और 78 हो गया आपका 88, 90, 100, 110, 111, 112, 115, 116 I guess होगा। ठीक है, एक बार और इसे कंफर्म कर लेते हैं, कैलकुलेशन में मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। 3 प्लस आपका कितना है 1, उसके बाद प्लस कितना है 21, फिर आपका प्लस कितना है 12, उसके बाद प्लस आपका कितना है 9, और 12 9, उसके बाद 6, और 6 के बाद आपका कितना हो जाएगा अगेन आपका 12, उसके बाद 15, उसके बाद 23, देन आपका 5 और देन आपका 18, 125, 115 नहीं, कितना आ रहा है 125। ठीक है, तो ये आपका थर्ड ऑप्शन आंसर हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखिए, उसी तरीके का है, आपको कोड दिया है, वर्ड है आपका बिलव्ड। तो बिलव्ड के अक्षरों को पहले आप जोड़ के देखेंगे तो 2 और 5 7, ठीक है, 12 और 7 कितना हो गया 19, 19 और 10 कितना हो जाएगा आपका 29, 29 और 5 कितना होगा आपका 34, 34 में आपको 22 जोड़ना है, और पाँच जोड़ना है और चार जोड़ना है, पाँच चार नौ चार तेरह चौदह पंद्रह तीन दो पाँच और एक छः, सीधा सीधा ये भी है, ठीक है। लगातार 2022 के दो क्वेश्चन आप देख रहे हो, सीधा सीधा क्या किया है, प्लेस वैल्यू को ऐड किया है। आपको किसका ऐड करना है, आपको क्वाइवर का ऐड करना है, तो 17 प्लस 21 प्लस 9 प्लस 22 प्लस 5 और प्लस कितना करना है, 18, ठीक है, इसे जोड़ना है। तो 17 है आपका, प्लस कितना है, 21 है, और प्लस आपका 9 है, प्लस 22 है, प्लस 5 है, प्लस आपका 18 है, ठीक है। आंसर आ जाएगा आपका कितना, 92 आ जाएगा। और 92 कौन से ऑप्शन में, फर्स्ट ऑप्शन में। बहुत इजी जा रहा है, बिल्कुल आसान है भाई, क्वेश्चन आसान आए हैं तो आसान भी दिखाए जाएंगे, जबरदस्ती आपको टफ क्वेश्चन देके डराना मेरा मोटिव नहीं है। आप देखो ये भी इजी क्वेश्चन आपका आया था। नेक्स्ट आप देखिए, अगेन ये भी 2022 का ही क्वेश्चन है। आपसे फ्रक्टस का कोड दिया है, स्प्रिंटर का कोड दिया है, मैस्कुलिन का कोड पूछ रहा है, वही सेम काम करेंगे। फ्रक्टस आपका जो वर्ड है उसके जितने लेटर है उसे ऐड करिए, 6 हो गया, 18 हो गया, ठीक है, 6 प्लस 18 हो गया, और प्लस आपका कितना हो गया, 21 हो गया, और उसके बाद प्लस आपका कितना हो गया, 3 हो गया, उसके बाद प्लस आपका हो गया 20, और फिर प्लस कितना हो गया आपका 21, और फिर प्लस आपका कितना हो गया, 19 हो गया। कितना आ जाएगा, 108। सेम लॉजिक, ठीक है, सेम लॉजिक। तो आप भी मैस्कुलिन के जो लेटर्स हैं उनकी प्लेस वैल्यू को जोड़िए, ठीक है। पहले आपका क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा 13, प्लस कितना हो जाएगा ए आपका 1, और प्लस आपका हो जाएगा एस 19, उसके बाद सी आपका कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, उसके बाद यू आपका कितना हुआ, 21 हो गया, ठीक है, और एल आपका कितना हो गया यहाँ पे, तो एल आपका 12 हो गया, और आई आपका कितना हो गया, 9 हो गया, उसके बाद एन आपका कितना हो गया, 14 हो गया, और लास्ट में आपका ई कितना हो गया, 5 हो गया। सबको ऐड करेंगे कितना आएगा, 97। 2022 के लगातार तीन क्वेश्चन सेम लॉजिक पे। आगे देखते हैं, ये क्वेश्चन आपका 2021 का है, ठीक है, और आपको कोड दिया है किसका, लोड का कोड दिया है, क्लीन का कोड दिया है, और आपसे पूछ किसका रहा है, स्ट्राइक का पूछ रहा है। एक चीज आप देखिएगा, 2019 की जो CODING DECODING थी टफ आई थी, ठीक है, यू कैन चेक इट। 2020 की CODING DECODING इजी आई थी, फिर 2021 की पूछिए मत, क्वेश्चंस आप 2021 के अलग ही पाओगे, टफ आई थी एज I said. और 2022 की आपने पहले तीन क्वेश्चन देखे, इजी थी, एक्चुअली इजी थी, मैंने 22 के सारे क्वेश्चन देखे, इजी थी। तो क्या लगता है अगर इसी पैटर्न को फॉलो किया जाएगा तो 2023 का जो आपका CODING DECODING है वो 2021 के लेवल को मैच कर सकता है ना? बेटा इसी लेवल की तैयारी करके जानी है, यही एक्सपेक्ट करके चलना है कि 2021 के जैसे क्वेश्चन आएंगे, इजी क्वेश्चन देख के खुश नहीं होना है। चलिए देखिए, लोड का कोड गिवन है, कोड क्या है? Two seven two four one six one three. देखो सबसे पहले तो तुम्हें उसी का दे, देखना होता है कि अगर एल बारह है तो कहीं तुम्हें बारह लिखा हुआ मिल जाए, और अगर आपको ये लग रहा है कि बारह में प्लस वन करके तेरह लिख दिया तो ऐसा होता तो डी में भी प्लस वन करके पाँच लिख देता, नहीं लिखा ना। और या फिर आप अगर ऐसा नहीं है तो फिर और क्या हो सकता है, और भी कुछ सोच सकते हैं। अच्छा, अगर हम लोगों ने एक बात की थी कि प्लेस वैल्यू में, है ना, बात किया था ना, प्लेस वैल्यू में प्लस माइनस कर सकते हैं। और एक आपने देखा था कि अल्फ़ाबेट के ऑर्डर में लगाने के बाद भी प्लस माइनस कर सकते हैं, ये भी हो सकता है, ये सब भी दिमाग में आ सकता है। लेकिन ये सब बाद की बात है, ये सारी चीज़ें आप बाद में चेक करो, क्योंकि देखो मैंने आपको इतने सारे लिखवा दिए, इतने सारे मैंने आपको लॉजिक लिखवाए, तो सवाल ये है कि इतने सारे लॉजिक अगर मैंने आपको लिखवाए हैं, अप्रोच कैसे करना है, सबसे पहले शुरू क्या करना है, सबसे पहले चेक क्या करना है, तो आपको सबसे पहले चेक करना है उसी का। जैसे एल है तो एल का बारह मिल जाए तो आपको बारह नहीं मिला, आपका ओ है ओ का पंद्रह मिल जाए, आपको पंद्रह नहीं मिला, ए का आपको एक चलो मान लिया कि ये एक हो गया, लेकिन डी का भी चलो मान लिया ये चार होगा। अगर आपको सीधे सीधे वो नहीं मिला तो आप उसके अपोजिट को ढूंढिए। जैसे कि एल का अपोजिट क्या होता है, ओ होता है। ओ आपको मतलब कि बारह नहीं मिल रहा है, तेरह मिल रहा है, बारह नहीं मिल रहा है। ओ का अपोजिट क्या होता है, एल होता है, ठीक है। अच्छा, एल का अपोजिट ओ आपका पंद्रह और पंद्रह नहीं मिल रहा है, आपको सोलह मिल रहा है। ओ का अपोजिट एल होता है जो कि बारह होता है, बारह नहीं आपको तेरह मिल रहा है। ए का अपोजिट जेड होता है जो कि छब्बीस होता है, छब्बीस नहीं आपको सत्ताईस मिल रहा है। डी का अपोजिट डब्ल्यू होता है जो कि तेईस होता है, तेईस नहीं आपको चौबीस मिल रहा है। तब आपका दिमाग ठनक सकता है कि भाई ये क्या हो रहा है, मिल तो रहे हैं अपोजिट प्लस वन लेकिन जगह सही नहीं है। तो आपको याद है ना एक लॉजिक इंट्रोड्यूस हुआ है, पहले अल्फाबेट के ऑर्डर में लगाना, जैसे ए डी, ठीक है, ओ, और उसके बाद आप क्या लगाओगे, सॉरी एल, और उसके बाद क्या लगाओगे, ओ। यहाँ लिख दे रहे हैं, पहले ए आ गया, ए से बड़ा कौन है, डी है, डी से बड़ा कौन है, एल, और एल से बड़ा कौन है, ओ। अब देखो जरा, ए का अपोजिट जेड होता है, जेड छब्बीस होता है लेकिन लिखा क्या गया है, सत्ताईस। डी का अपोजिट डब्ल्यू होता है, तेईस होता है लेकिन लिखा क्या गया है, चौबीस। एल का अपोजिट ओ होता है पंद्रह लेकिन लिखा क्या है, सोलह, और ओ का अपोजिट एल होता है बारह लेकिन लिखा क्या है, तेरह। तो यहाँ पे हो क्या रहा है, अपोजिट हो रहा है और प्लस वन हो रहा है, लेकिन अल्फाबेट के ऑर्डर में लगाने के बाद। तो अगर इस तरीके से हम स्ट्राइक का कोड बनाएं तो स्ट्राइक का सबसे छोटा लेटर क्या है, ई है। ई के बाद आई आएगा, आई के बाद के आएगा, फिर आर आएगा, फिर एस आएगा और फिर कौन आएगा, टी। अब देखिए ई का अपोजिट we होता है जो कि बाईस होता है, लेकिन हम लिखेंगे क्या, तेईस। आई का अपोजिट आर होगा जो कि अट्ठारह होगा, लिखे लिखेंगे क्या, उन्नीस। ऑप्शन मिल चुका है आपको, पूरा सॉल्व करने की जरूरत एग्जाम में नहीं है, ये एग्जाम के ही सेम ऑप्शन है, ऑप्शन भी सीधा आंसर की से कॉपी पेस्टेड है। तो यही आपका आंसर है, बाकी आपको नहीं बनाना है एग्जाम में। लेकिन यहाँ पे देख लो, के का अपोजिट पी होता है जो कि सोलह होता है, लेकिन लिखेंगे सत्रह।
आर का अपोजिट आई जो कि नौ होता है लिखे लिखेंगे दस, एस का एच आठ होता है नाइन लिखेंगे, टी का होता है सेवन अपोजिट लेकिन लिखेंगे क्या एट। ये हो गया स्ट्राइक का कोड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> अगेन ये क्वेश्चन आपका 2021 का है और आपको कोड दिया हुआ है, वर्ड है आपका वर्च्यू, ठीक है। क्या वर्ड है आपका? वर्च्यू। तो आपको क्या करना है, पहले वर्च्यू के अक्षरों को जोड़ना है, ठीक है। जो आपका लेटर है, वी है, आई है, ठीक है, आर है, आपका टी है और यू है और क्या है, ई है। तो इनके अक्षरों को पहले जोड़ के देखिए आता क्या है। तो 22 plus nine plus eighteen plus twenty plus twenty one और प्लस कितना फाइव, ठीक है। तो नौ दो ग्यारह, ग्यारह आठ उन्नीस, उन्नीस एक बीस पाँच पच्चीस और दो दो चार एक पाँच दो सात, सात और दो नौ, कितना आ गया, नाइन्टी फाइव आ गया। अब आप ये देखिए क्या नाइन्टी फाइव से टू हंड्रेड वन आप ला पाओगे? आपको क्या बोला था मैंने, इसको करने के बाद या तो टोटल नंबर ऑफ लेटर या तो टोटल नंबर ऑफ वॉवेल या तो टोटल नंबर ऑफ कॉन्सो से गुणा या जोड़ रहा होगा। अब 95 तो आ गया, इसमें लेटर कितने हैं वर्च्यू में, दो दो चार दो छः, और छः से गुणा करोगे आप तो छः पचे पैंतालीस बहुत ज़्यादा आ जाएगा, ठीक है। और अगर वॉवेल भी देखा जाए तो वॉवेल तीन है, अगर तीन से भी हम गुणा करेंगे तो तीन पचे पंद्रह, तीन नवा सत्ताईस और एक अट्ठाईस, दो सौ पचासी आएगा, ये भी ज़्यादा आएगा। तो अगर उसके लेटर्स को जोड़ने पे बात नहीं बन रही है तो सेकेंड स्टेप है उसके अपोजिट को जोड़ना। अब यहाँ पे एक ट्रिक हम बताने जा रहे हैं। अगर आपने वर्च्यू के अक्षरों को जोड़ के 95 लाया है लेकिन आपको पता चला कि यहाँ पे उसके नहीं उसके अपोजिट को जोड़ना था, तो आप दोबारा उसके अपोजिट को मत जोड़िएगा। आपका 95 आया तो 27 में इंटू करिए जितने टोटल नंबर ऑफ लेटर है। वर्च्यू में कितने अक्षर है, छह, सत्ताईस छक्के कितना होगा एक सौ बासठ, और उसमें से पंचानबे घटा दीजिए, ठीक है। 162 में से आप कितना घटा दीजिए, पंचानबे घटा दीजिए, तो कितना आ जाएगा, 67 आ जाएगा। तो ये ट्रिक है, अगर आपने किसी लेटर को जोड़ा है और उसके अपोजिट्स को जोड़ने पे क्या आएगा पता करना है, तो 27 का इंटू करिए टोटल नंबर ऑफ लेटर से, ठीक है, और माइनस कर दीजिए जो आपका एक्चुअल आया है जोड़ने पे, तो अपोजिट जोड़ने पे क्या आएगा, आ जाएगा। तो वर्च्यू के अपोजिट को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 67 इंटू आपको करना है। अब देखिए इसमें आप देख रहे हो इतना तो दिमाग आपको लगाना ही है कि 201 है, लास्ट में एक लाना है, और 7 से 3 का गुणा करेंगे तभी लास्ट में एक आएगा, और सच में 67 से 3 का गुणा करने पे 201 आ जा रहा है। तो 3 का गुणा क्यों किया, इसमें कितने वॉवेल हैं, तो एक, दो और तीन वॉवेल है, और कॉन्सोन्स भी कितने हैं, एक, दो और तीन। वैसे तो वॉवेल्स के टोटल नंबर ऑफ वॉवेल से ज़्यादा इंटू होता है, बट फिर भी क्योंकि इसमें तीन वॉवेल भी थे, तीन कॉन्सोनेंट भी थे, तो कंफ्यूजन हो सकती है। तो एक्चुअली किससे करना है इसके लिए आप ट्रेजेडी का करके देख लेना, तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें वॉवेल कितने हैं, उससे ही गुणा करना है। अब आपको प्रोफेन का कोड बनाना है।
इसके अपोजिट को जोड़ना है, तो पी का अपोजिट आपका क्या हो जाएगा, के, और के आपका क्या होता है, ग्यारह होता है। आर का अपोजिट आई हो जाएगा, आई क्या होगा आपका, नाइन होगा। ओ का अपोजिट एल हो जाएगा जो कि आपका बारह होता है। एफ का अपोजिट यू हो जाएगा, ठीक है, और यू आपका क्या होता है, ट्वेंटी वन होता है। ए का अपोजिट आपका जेड हो जाएगा जो कि छब्बीस होता है। एन का अपोजिट आपका एम हो जाएगा जो कि तेरह होता है, और ई का अपोजिट आपका हो जाएगा वी जो कि बाईस होगा, ठीक है। इन सबको आप ऐड करिए तो आपको मिलेगा नंबर वन हंड्रेड फोर्टीन, और इसका इंटू करिए प्रोफेन में जितने वॉवेल हैं उससे, तो कितने वॉवेल हैं, एक, दो और तीन, और तीन का आप गुणा करेंगे तो कितना आएगा, तीन चौक बारह और तीन एकम तीन एक चार और तीन एकम तीन, कितना आ गया थ्री फोर्टी टू। ऑप्शन कौन सा, सेकेंड ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखिए, अब ये दो हज़ार बाईस का है, ठीक है, और आपको कोड दिया है किसका, क्रस्ट का कोड दिया है two zero one nine two one one eight three, और आपसे ब्लेम का भी कोड दिया है, ठीक है, ब्लेम का कोड गिवन है five one three one one two two, और आपसे कोड किसका पूछा गया है, प्लास्टिक का कोड आपसे पूछा गया है। चलिए देखते हैं, पहले उसी की प्लेस वैल्यू ढूंढने का ट्राई करिए, सी की ही प्लेस वैल्यू ढूंढिए पहले, तो मिल जाएगा आपको। सी की प्लेस वैल्यू यहाँ पे लिखी है कितनी, थ्री, और टी की प्लेस वैल्यू इसके डायगोनल में लिखी है यहाँ पे ट्वेंटी, तो सी की इधर लिखी है, टी की उधर लिखी है। फिर देखिए आर की प्लेस वैल्यू लिखी है एटीन, एस की लिखी है नाइनटीन, और यहाँ पे यू की लिखी है सामने ट्वेंटी वन। तो क्रॉस का यहाँ पे पैटर्न बना है और सीधे सीधे प्लेस वैल्यू लिख दिया है। सेकंड में भी देखिए, यहाँ बी का लिखा है टू, यहाँ ई का लिखा है फाइव, एल का लिखा है ट्वेल्व, एम का लिखा है थर्टीन और ए का लिखा है वन। प्लास्टिक में भी सेम काम करेंगे, सी का हो जाएगा थ्री, पी का हो जाएगा आपका सिक्सटीन। एक चीज हमेशा याद रखिएगा, एग्जाम में कभी भी आपको पूरा क्वेश्चन नहीं बनाना होता। उनके पास भी इतना दिमाग है कि इतने कम समय में आप इतने क्वेश्चन कैसे करोगे। हमेशा आपको ऑप्शन, ये पूरा एग्जाम का ही ऑप्शन है, एग्जाम का ही क्वेश्चन है, और आप देखिए एक ही ऑप्शन है जिसमें शुरुआत में तीन और आखिरी में सोलह है, तो आपको पूरा क्वेश्चन नहीं बनाना, ऑलरेडी आपका टाइम इसमें वेस्ट हो जाता है, ठीक है, उसको भी बना के टाइम नहीं वेस्ट करना। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। ये सब चीजें सीखनी पड़ेंगी, एलिमिनेशन ऑफ ऑप्शन सीखना पड़ेगा, कितनी जल्दी क्वेश्चन को करेंगे ये सीखना पड़ेगा। ऐसे ही तो आपसे कोई स्टूडेंट आगे हो जाता है। अरे एक दिन का टाइम देके पेपर दे दिया जाए तो हर बच्चा सवाल लगा के ले आएगा, लेकिन उस कम समय में सवाल लगाने के लिए अप्रोच जो लोग थोड़ा सा अलग अपना लेते हैं वही आपसे चार हाथ आगे निकल जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपको कोड गिवन है रिफ्यूजल का, पोइट्री का, और आपसे पूछा किसके गया है, प्रॉफिट का। ध्यान से देखिएगा, रिफ्यूजल, ठीक है, तो रिफ्यूजल का कोड आपको गिवन है, कितना गिवन है, तो लिखा है two one zero one two three, उसके बाद नाइन वन, जीरो और थ्री। और आपको दिया है कोड पोइट्री का भी दिया है, ठीक है, पोइट्री का कोड गिवन है, क्या है, one zero six seven nine two और सेवन, ठीक है। अब आप ये देखिए कि आपको पोइट्री का कोड दिया है, रिफ्यूजल का दिया है और पूछा किसका है, प्रॉफिट का कोड आपसे पूछा है। आपने एक चीज देखा कि पोइट्री में लेटर्स की डबल डिजिट वाले लेटर्स ज्यादा हैं, देखिए पच्चीस आता है इसका ना, आप खुद ही सोचिए पोइट में, पोइट्री में आपको कम लेटर्स नहीं, लेटर्स के अकॉर्डिंग नंबर्स कम नहीं लग रहे हैं, क्योंकि अगर इनकी प्लेस वैल्यू रखी जाएगी या इनके अपोजिट की रखी जाएगी तो इससे ज्यादा नंबर आने चाहिए थे मेरे ख्याल से। एक बार देख लो, अगर पी का सोलह होता तो एक छः होता, ओ का पंद्रह आना चाहिए था, ई का पाँच होता, टी का ट्वेंटी होता, आर का एटीन होता, वाई का ट्वेंटी फाइव, वो ज्यादा नंबर आते, लेकिन इसमें कुछ कम दिख रहे हैं ना। जब आपको ऐसा लगे ना कि जो वर्ड है उसके आसपास में ही नंबर भी आ गए, आपको एसडीएन के बारे में सोचना चाहिए, ठीक है। कैसे सोचना है, कब सोचना है, अभी बाद में बताते हैं। चलिए फिलहाल पहला अप्रोच क्या मैंने बताया, आर को देखते ही पहले आर की प्लेस वैल्यू ढूंढिए। आर कहीं लिखा है क्या, एटीन कहीं लिखा है? नहीं, एटीन कहीं नहीं लिखा है। अच्छा, अब एटीन नहीं लिखा है तो एटीन का अपोजिट आई, ठीक है, लिखा है कहीं पे? हाँ, यहाँ पे नाइन लिखा है, ठीक है, चलो आगे देख लेते हैं। ई लिखा है कहीं पे, पांच लिखा है, नहीं लिखा है। ई का अपोजिट वी कहीं लिखा है तो नहीं, वी तो आपको कहीं नहीं दिख रहा है। अब आप देखोगे एफ के बारे में, एफ का आपको छह, छह कहीं दिख रहा है? नहीं, मतलब कि उसकी प्लेस वैल्यू तो नहीं है। और एफ का अपोजिट you इक्कीस, इक्कीस चलो मान लो देख भी लिया आगे, लेकिन बाकी सबके अपोजिट तो आपको नहीं मिले। ई का अपोजिट बाईस तो नहीं मिला, तो ना तो वो ना तो उसके अपोजिट। अगर वो नहीं, उसके अपोजिट नहीं, तो हम और क्या देख सकते हैं? हमें सामने सामने कुछ नहीं मिल रहा है, लेकिन हम देख रहे हैं कि ए का हमें मिल सकता है, ए की प्लेस वैल्यू आपको मिल सकती है, वन हो सकता है, हो सकता है वन में कुछ ऐड कर दिया हो, ठीक है, हो सकता है उसके बाद जैसे कि आपका बहुत फेमस चला है ना पहले अल्फाबेट के ऑर्डर में लगाना, जैसे ए हो गया, ई हो गया, उसके बाद क्या आएगा, एफ आएगा, एफ के बाद क्या आएगा, एल आएगा, एल के बाद आर आएगा, उसके बाद एस आएगा, उसके बाद यू आएगा। ये रिफ्यूजल के अक्षरों को लगाने पे आ गया। अब जरा इसे देखिए, ए की प्लेस वैल्यू क्या होती है, वन होती है, और वन में वन ऐड करके क्या हो गया, टू। ई की फाइव होती है, फाइव में फाइव ऐड करके क्या हो गया आपका, टेन हो गया। अब देखिए एफ आपका सिक्स होता है, सिक्स में सिक्स ऐड करके क्या आ गया, ट्वेल्व आ गया, या फिर कह लो डबल कर दिया, कुछ भी कहो। लेकिन मैम यहाँ पे नहीं हुआ ऐसा, क्योंकि बारह के बाद एल का डबल नहीं हुआ है, यहाँ पे तो थ्री नाइन ये सब लिखा है। तो आपको याद है मैंने आपको फर्स्ट पेज पे दिखाया था कि एक ये भी लॉजिक बन गया है कि different logic for letters having single digit place value and letters having double digit place value. तो यहाँ पे हमारा दिमाग ये काम कर सकता है। और मैंने आपको एक चीज और कही थी कि आपको नंबर्स कुछ कम दिख रहे हैं तो आप एसडीएन के बारे में भी सोचो, एसडीएन लगता कहाँ है, उस नंबर में जिसकी डबल डिजिट होती है। तो अभी तक तो डबल डिजिट वाले आए ही नहीं थे, ए था, ई था, एफ था, अब आया डबल डिजिट बारह।
तो एल की जो प्लेस वैल्यू है बारह, उसको अगर आप जोड़ोगे तो कितना बनेगा? तीन। देखिए वही यहाँ पे लिखा है। आर अट्ठारह होता है, आठ और एक जोड़ोगे तो कितना होगा? नौ होगा, वही यहाँ पे लिखा है। एस आपका उन्नीस होता है, नौ को एक बार जोड़ दोगे तो कितना आ जाएगा? दस आ जाएगा। और यू इक्कीस होता है, दो और एक कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। ठीक है, यही काम पोएट्री में भी हुआ है। पहले पोएट्री के जो लेटर्स हैं उन्हें अल्फ़ाबेट के ऑर्डर में लगा लिया गया और उसके बाद अगर वो सिंगल डिजिट वाले हैं तो डबल किया गया और अगर वो डबल डिजिट वाले हैं तो उनकी प्लेस वैल्यू के डिजिट्स को जोड़ के उसे सिंगल में कन्वर्ट किया गया है। अब यही काम हम प्रॉफिट में करेंगे। अच्छा देखते हैं ऑप्शन कैसा है, पूरा क्वेश्चन बनाना पड़ेगा या नहीं। जैसे कि अगर आप प्रॉफिट के अक्षरों को वर्णमाला के क्रम में लगाओगे तो पहले एफ आएगा, उसके बाद आई आएगा, फिर ओ, पी, आर और फिर टी। एफ आपका सिंगल है, छह का दो गुना बारह हो जाएगा। आई आपका सिंगल है नौ, नौ का दो गुना अट्ठारह हो जाएगा। अब आप देखिए बारह के बाद अट्ठारह कितने ऑप्शन में, केवल एक ऑप्शन में है। वो भी जानते हैं कि आप ऑलरेडी CODING के लॉजिक को चेक करने में टाइम गवा चुके हो, तो कम से कम इसका कोड बनाने में आपको टाइम ना लगे, इसलिए आपको एक ही ऑप्शन वैसा दिया है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। भाई ये जो क्वेश्चन है ना, पहले तो यहाँ पे मैं करेक्ट कर दूं, ये मिसप्रिंट है, ये 2022 का क्वेश्चन नहीं है, ये 2021 का क्वेश्चन है। ठीक है, ये क्वेश्चन 2021 का है और ये मेरा चैलेंज है कि अगर आपने कभी इस क्वेश्चन को पहले नहीं लगाया ना तो वीडियो को पॉज करिए और ये क्वेश्चन लगा के मुझे दिखाइए, और अगर लगा लिया तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, क्योंकि वाकई में अगर आपने लगा लिया ना फिर आपको इस चैप्टर में डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए फिलहाल मैं इसका सोल्यूशन बताती हूँ, बाकी आपको खुद से इसे ट्राई ज़रूर करना है। देखिए आपका ये ऐसा क्वेश्चन था 2021 का जिसमें एक नहीं दो नहीं तीन तीन लॉजिक एक साथ डाल दिया। कैसे? आपको उसने बोला कि रीजन जो वर्ड है, ठीक है, रीजन वर्ड का कोड उसने दिया, कोड क्या था आपका five four one zero one two और नाइन। इसी तरीके से आपको हेल्दी वर्ड का कोड दिया और हेल्दी वर्ड का कोड आपको बताया, क्या बताया, seven one six two three one two one और सिक्स। और आपसे जो कोड पूछा वो किसका पूछा, डाइवल्स का कोड आपसे पूछा। चलिए देखिए, आपने आर को देखा, अब आप आर का ढूँढने की कोशिश करोगे कि आर, और आप देख रहे हो ना रीजन के हिसाब से नंबर इसमें कम है, मानते हो ना, रीजन वर्ड में उसके हिसाब से नंबर्स कम लग रहे हैं, तो एस डी एन भी यहाँ हो सकता है, बाकी देखते हैं। आर का अट्ठारह आपको मिल रहा है क्या कहीं पे? नहीं, लेकिन मैम are का अपोजिट मिल रहा है नाइन। अगर आप ये देख रहे हो कि आर एक कॉन्सोनेंट है, डबल डिजिट वाला है, तो अगर एक डबल डिजिट के कॉन्सोनेंट पे आपको ये लॉजिक समझ में आ रहा है कि उसका अपोजिट हुआ होगा, तो आप डबल डिजिट के ही कॉन्सोनेंट पे वो सेम लॉजिक लगा के देखिए ना। जैसे एन है, एन भी डबल डिजिट का कॉन्सोनेंट है, तब एन का अपोजिट एम लिखा होना चाहिए था, तेरह लिखा होना चाहिए था, जो कि कहीं पे नहीं लिखा है।
एस है, एस भी तो डबल डिजिट का कॉन्सोनेंट है, एस का अपोजिट एच मतलब आठ होना चाहिए था, जो कि कहीं नहीं है, मतलब यहाँ पे ये लॉजिक नहीं है, ना तो उसका प्लेस वैल्यू है ना तो उसके ऑपोजिट का प्लेस वैल्यू है, तो और क्या है फिर? अब आप देखिए, क्योंकि मैंने आपको एसडीएन का हिंट कैसे देखा जाता है बता ही दिया, तो आप एसडीएन के बारे में सोचिए। अट्ठारह आपका, अट्ठारह को अगर जोड़ोगे आठ और एक क्या आएगा आपका, नौ आएगा, यहाँ लिखा है। और एन को ऐड करोगे चार और एक कितना आएगा, पांच आएगा, यहाँ लिखा है। आप बोलोगे ठीक है मैम, फिर तो ई को कन्वर्ट नहीं करेंगे ना, क्योंकि ई पहले से ही आपका सिंगल है। ए को भी कन्वर्ट नहीं करेंगे, वो पहले से ही एस डी एन होता है। एस को कन्वर्ट करेंगे ना, एस आपका नाइनटीन होता है, नाइन और वन कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। अच्छा फिर तो ओ को भी कन्वर्ट करना चाहिए था, ओ पंद्रह होता है लेकिन छह तो नहीं लिखा, तो ये भी तो सोचो कि ओ आपका वॉवेल है। अब ओ आपका वॉवेल है तो वॉवेल के साथ अलग ट्रीटमेंट, कॉन्सोनेंट के साथ अलग ट्रीटमेंट हो सकता है कि नहीं। तो यहाँ पे डबल डिजिट के जो कॉन्सोनेंट है इस क्वेश्चन में, वो कॉन्सोनेंट जो कितने डिजिट रखते हैं, डबल डिजिट के कॉन्सोज जो है उनका किया है एस डी एन। अब आते हैं वॉवेल पे। वॉवेल में अब आप देखिए, हमने आपको पहले ही बताया था वॉवेल की भी सीरीज में वॉवेल की प्लेस वैल्यू होती है A E I O U. A one होगा, ई आपका टू होगा, आई आपका थ्री होगा, ओ आपका फोर होगा और यू आपका फाइव होगा। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ई के लिए, क्योंकि क्रॉस चल रहा है यहाँ पे। ओ के लिए देखिए यहाँ पे फोर लिखा है, ई के लिए देखिए यहाँ पे टू लिखा है और ए के लिए क्या लिखा है, वन लिखा है, क्योंकि इसमें क्रॉस बन रहा है। अब इसे रेक्टिफाई करेंगे। अगले में गए हम तो हमने अभी इसमें सिंगल डिजिट वाले कॉन्सोनेंट से हमारा पाला पड़ा नहीं था, यहाँ पे आके मुलाकात होती है सिंगल डिजिट वाले कॉन्सोनेंट में, तो हमें पता चलता है कि उसके लिए तो कुछ अलग ही कर रहा है, क्योंकि आपको पैटर्न तो पता चल गया कि यहाँ पे क्रॉस हो रहा है। एच के लिए इन्होंने यहाँ पे कोड लिखा है, वाई के लिए इन्होंने यहाँ पे कोड लिखा है, तो वाई में तो वही हो रहा है जो यहाँ पे हो रहा था डबल डिजिट वाले कॉन्सोनेंट के साथ। अगर पच्चीस है तो पांच और दो जोड़ के क्या बना दिया, सात। और सिंगल डिजिट का क्या किया पता है, अगर सिंगल डिजिट के कॉन्सोनेंट है तो उनका यहाँ पे दो गुना किया गया है। एक ही क्वेश्चन में तीन लॉजिक आपको मिल चुका है, ठीक है। यहाँ पे क्या किया गया कि ये जो आपके सिंगल डिजिट वाले कॉन्सोज हैं उनका डबल कर दिया गया, आठ का दो गुना सोलह कर दिया गया। फिर यहाँ पे भी आठ था उसका भी डबल दो सोलह कर दिया गया। ई की वॉवेल में जो पोजीशन होती है वो लिख दिया गया आपका सेकंड, ए की जो पोजीशन होती है वन वो लिख दिया गया। एल आपका दो डिजिट वाला कॉन्सोनेंट था उसे एस डी एन में बदल के तीन कर दिया गया। टी आपका दो डिजिट वाला कॉन्सोनेंट था एस डी एन में बदल के दो कर दिया गया। डाइवल्स का कोड बनाएंगे तो डाइवल्स, ठीक है, हैंड राइटिंग का इशू है मुझे पता है, लेकिन अगर आपको समझना है तो हैंड राइटिंग इतना बड़ा ऑब्स्टेकल नहीं है। आप चीज़ों को खुद भी लिख रहे होगे, खुद भी समझ रहे होगे, और पढ़ने वाले पढ़ लेते हैं, बहाना करने वाले बहाना करते रह जाते हैं। सबसे बड़ा फैक्ट यही है।
अब देखिए ई है, ई की प्लेस वैल्यू क्या होती है वॉवेल की सीरीज में टू, तो हम टू लिखेंगे। डी कॉन्सोनेंट है, वो भी सिंगल डिजिट वाला, तो इसका दो गुना करता करना है, चार का दो गुना क्या होगा, आठ होगा। अब देखो बेटा एक ही ऑप्शन है जहां शुरुआत में दो है और आखिरी में आठ है, ऑप्शन कौन सा, फोर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये कोड भी 2021 का ही है। आपको बाय का कोड बताया, ओला का कोड बताया, बी वाई ई, बाय का कोड कितना बताया 245, ओला का कोड कितना बताया आपको 265, और किसका कोड पूछ रहा है, कार का कोड पूछ रहा है। ठीक है, तो पहले तो आपको ये क्वेश्चन खुद से ट्राई करना है, ठीक है, और उसके बाद सॉल्यूशन देखना है। अब आप देखिए, ठीक है, पहले खुद से ट्राई करिएगा, उसके बाद सॉल्यूशन देखिएगा। अगर आपने देखा कि आपको बाय का कोड गिवन है 245, अगर आप बाय के वर्ड को ऐड करेंगे तो दो होगा, 25 होगा और ये क्या होगा, पाँच होगा। तो 25 और 5 30 और 2 32, और 32 का गुणा किसमें भी करोगे 245 आएगा क्या, नहीं आएगा। ठीक है, किसमें करेंगे आप, चार करेंगे, आप पाँच करेंगे, किसमें भी दो का गुणा किसी में भी करेंगे 45 नहीं आएगा, 245 नहीं आएगा। अब आपको मान लीजिए इसके अपोजिट को जोड़ना है तो क्या करेंगे, सत्ताईस गुणे तीन और माइनस कितना करेंगे बत्तीस, तो अपोजिट जोड़ने पे क्या आएगा, निकल आएगा तीन सत्ते इक्कीस, तीन दूना छः, छः और दो आठ, सत्ताईस तिया कितना होता है इक्यासी होता है, और माइनस कितना करना है बत्तीस करना है, ग्यारह में से दो गया नौ और सात में से तीन गया तो कितना आएगा चार, फोर्टी नाइन आएगा इसके अपोजिट को जोड़ने पे। और आपको तो पता ही है कि फोर्टी नाइन इंटू फाइव करेंगे तो पाँच नवा पैंतालीस, पाँच चौक बीस, चार चौबीस, दो सौ पैंतालीस आ जाएगा। ठीक है, तो क्या किया है अपोजिट और इंटू क्या किया है फाइव। अब फाइव से इंटू क्यों किया देखना पड़ेगा, क्योंकि इसका एक रीजन ये भी हो सकता है, एक तो हो सकता है कि डायरेक्ट फाइव से किया, सब में फाइव से ही करना है। दूसरा रीजन ये हो सकता है कि इसका लास्ट लेटर ये है, क्या पता है इसलिए फाइव से किया। So you you need to check it. Next देखिए, ओला के अपोजिट को जोड़ेंगे, ओ का अपोजिट ट्वेल्व होगा, एल का अपोजिट फिफ्टीन होगा, ए का अपोजिट ट्वेंटी सिक्स होगा, छः पाँच ग्यारह और दो तेरह हो जाएगा, दो एक तीन एक चार और एक पाँच, तिरपन गुणे पाँच किया है। ठीक है, पाँच या पंद्रह, पचपन पच्चीस, पच्चीस और एक छब्बीस, मतलब गुणे पाँच किया है सीधा सीधा। कार के अपोजिट को जोड़िए, सी का अपोजिट क्या होगा, एक्स होगा, ए का अपोजिट जेड होगा, आर का अपोजिट आई होगा, नौ छः पंद्रह और चार कितना होगा उन्नीस, और दो दो चार और एक पाँच, तो गुणे पाँच करना है, पाँच नौ पैंतालीस, पचपन पच्चीस और चार आपका हो जाएगा उनतीस, दो सौ पंचानबे। ऑप्शन कौन सा बनेगा, सेकंड ऑप्शन। इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखिए 2022 का ही है ये। गोल्फ का आपको कोड गिवन है 44। पहले गोल्फ के लेटर को ऐड करिए, सात पंद्रह बारह और ये कितना छः, तो पंद्रह सात बाईस, बाईस और दस बत्तीस, तैंतीस चौंतीस और छः कितना हो जाएगा अड़तीस हो जाएगा। लेकिन लिखा है चौवालीस, ऐड कितना है, अगर हम सीधा सीधा देखें तो इसमें हम छः जोड़ेंगे तो हो जाएगा छः आठ चौदह और तीन और एक चार। अगर बॉल में देखें तो दो एक और बारह दूना चौबीस, चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस और दो कितना होगा सत्ताईस। अब सत्ताईस है लेकिन यहाँ लिखा कितना है थर्टी वन लिखा है, तो ग्यारह में से सात गया चार, कितना ऐड कर रहा है यहाँ पर, यहाँ पे ऐड कर रहा है चार, इसमें छह ऐड किया, इसमें चार ऐड किया, ठीक है, तो ये छः ऐड करने के पीछे का और चार ऐड करने का पीछे का रीज़न क्या हो सकता है, ये आपको सोचना है। और अगर यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ है तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो आपको इसके अपोजिट को जोड़ना पड़ेगा, जैसा कि अभी तक हम करते आ रहे हैं। लेकिन रीज़न हो सकता है, ठीक है। ये आपका 2022 का है, 2 दिसंबर, और शिफ्ट आपकी शायद दूसरी शिफ्ट थी, उसका ये है आपको। तो आपको यही सोचना है कि भाई इसमें अगर चार ऐड किया है, उसमें भी आई थिंक चार ही ऐड किया है। एक बार फिर से मैं देख लेती हूँ, चौवालीस दिया है तो सात हो गया, ये पंद्रह हो गया, एल आपका बारह हो गया और ये छः हो गया, पंद्रह सात बाईस, हाँ तो ये हो गया आपका छः दो आठ पाँच तेरह, ओके ये आपका देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे सात पाँच बारह तेरह चौदह चौदह और छः बीस हो गया और दो और दो चार हो गया। सॉरी ये मेरी गलती थी, कैलकुलेशन मिस्टेक थी। चालीस है और चालीस प्लस चार है, तो इसमें भी आपका क्या हो रहा है, सत्ताईस प्लस चार हो रहा है। तो सीधे सीधे प्लस चार करना है, प्ले में भी चार लेटर है, इसमें भी प्लस चार करना है। तो पहले प्ले को जोड़ेंगे तो सोलह बारह, उसके बाद पच्चीस और एक, तो छः दो आठ पाँच तेरह एक चौदह, दो एक तीन एक चार, चार और एक पाँच, चौवन में हम चार जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, अट्ठावन। 2022 के क्वेश्चन इजी हैं, ठीक है। अब ये क्वेश्चन देखिए 22 का ही है, आपको दिया है फील एट होम का कोड दिया। लेकिन नॉर्मली जब ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपको पता रहता है कि डायरेक्ट CODING में आपने ऐसा क्वेश्चन देखा होगा, लेकिन ये डायरेक्ट CODING नहीं है, this is something different. Four two four, ठीक है। उसके बाद आपको दिया है चेक द लॉन्ड्री का कोड दिया है कितना, फाइव थ्री सेवन। देखिए ये डायरेक्ट CODING नहीं है। आगे देखिए ओपन द डोर का कोड गिवन है फोर थ्री और फोर। तो यहाँ पे दो बार फोर आया है, यहाँ भी दो बार फोर आया, लेकिन देखिए दोनों में कोई भी वर्ड जो है वो कॉमन नहीं है, तो ये डायरेक्ट CODING का क्वेश्चन नहीं है। तो क्या हो रहा है यहाँ पे, फील में चार अक्षर है, होम में चार अक्षर है, एट में दो अक्षर है, इसलिए लिखा है फोर टू फोर। चेक में आपके पांच लेटर है, द में आपके तीन है, लॉन्ड्री में सेवन है, इसलिए लिखा है फाइव थ्री सेवन। ओपन में आपके चार लेटर है, द में आपके तीन लेटर है, डोर में चार है, इसलिए लिखा है फोर थ्री फोर। तो द में आपके कितने लेटर है, तीन है, काइट में कितने हैं, चार है, तो थ्री के बाद केवल एक ऑप्शन में फोर है, ऑप्शन वन ऐड करके आगे बढ़ेंगे, टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे। इसमें भी आई थिंक सेम लॉजिक है। आप देखिए हेल्थ का कोड गिवन है, तो हेल्थ का कोड, हेल्थ में कितने लेटर है, छह लेटर है, वेल्थ में भी छह लेटर और बीच में कितना आ गया, दो, ठीक है। एक्सरसाइज में आठ लेटर है, रेगुलरली में नौ लेटर है, सेम लॉजिक है। बैलेंस्ड में कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, डाइट में कितने हैं, चार है, उसके बाद क्या आएगा, दो, और उसके अब देखो फोर एट और टू एक ही ऑप्शन है, पहला आगे बढ़, ज-, जितनी जल्दी आपके नज़र में ऑप्शन आ गया उतनी जल्दी आपको वो क्वेश्चन छोड़ के आगे बढ़ना है, एक एक सेकंड आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
बर्ड्स का देखिए सेम चीज हम चेक करेंगे, वही हो जरूरी नहीं है, डायरेक्ट कोडिंग भी हो सकती है, तो चेक करना जरूरी है। बर्ड में पांच अक्षर है, आर में तीन है, फ्लाइंग में छह है, डन। इसी तरीके से कंप्लीट में कितने हैं, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, योर में कितने हैं चार, और वर्क में कितने चार। ऑप्शन इसका कॉपी पेस्ट होना रह गया था, लेकिन इसका कोड होगा एट फोर फोर। चलिए भाई, ये आपका दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन है, आपको ब्रेक का कोड गिवन है, ठीक है, बी आर ई ए। दो हज़ार बाईस में भी क्वेश्चंस थे बढ़िया बढ़िया, अभी आएंगे, ठीक है, लेटर टू नंबर आ ही जाता है एक ना एक क्वेश्चन। Two one eight two one one one, और आपके लिए भी होमवर्क है। उसके बाद कलर का कोड आपको गिवन है, और कलर का कोड क्या गिवन है, कलर का कोड है आपका three four one two four five one eight, और आपसे पूछा किसका है, ट्रिंग का कोड आपसे पूछा। चलिए देखते हैं। देखिए बी का कोड दो होता है, सामने लिखा है, आर का अठारह होता है, सामने लिखा है, लेकिन ई का वैसा मामला नहीं है, है ना। ई का पांच भी नहीं लिखा, ए के अपोजिट का बाईस भी नहीं लिखा। कुछ लोग के दिमाग में आ सकता है कि बाईस माइनस वन करके इक्कीस किया है, अच्छा तब तो ए के साथ भी वही करना था, क्यों? क्योंकि ए भी वॉवेल है, सिंगल डिजिट वाला ही वॉवेल है, तो ए का अपोजिट छब्बीस करके माइनस वन करना था, लेकिन नहीं है ऐसा। तो आज के बाद याद है ना, कभी भी ई के लिए दो यूज हो तो याद रखना ए ई आई ओ यू में ई का स्थान दो होता है, इसलिए क्या लिखा है दो, ए का स्थान एक होता है इसलिए क्या लिखा है एक, और रहा आपका कॉन्सोनेंट तो उसका सीधा सीधा बाकियों की तरह क्या लिख दिया ग्यारह। तो ये लॉजिक ये है। वॉवेल का वॉवेल सीरीज में जो प्लेस वैल्यू होता है वो लिखा है, कॉन्सोनेंट का सीधे सीधे प्लेस वैल्यू देखो सी तीन नंबर पे, ओ वॉवेल सीरीज में चार नंबर पे, एल आपका बारह, ओ वॉवेल सीरीज में चार, you vowel series में पांच, आर आपका अट्ठारह। तो ट्रिंग का कोड क्या होगा, टी हो गया आपका ट्वेंटी, आर हो गया आपका एटीन, आई आपका वॉवेल सीरीज में आता है तीन नंबर पे, दो हज़ार अट्ठारह के बाद तीन, दो हज़ार अट्ठारह के बाद तीन दो जगहों पे है तो करना पड़ेगा। आई के बाद एन आपका चौदह होगा, तो दो हज़ार अट्ठारह के बाद तीन और तीन के बाद चौदह केवल एक ऑप्शन में, ऑप्शन थ्री आपका आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जैसे ही आपने देखा एस्केप का कोड फोर्टी नाइन है तो आप सोच सकते हो कि सात सत्ता उनचास किया होगा, but the problem is that कि प्रिजन का कोड नाइन्टी वन दिया है, तो यहाँ पे वो मैटर नहीं है, कुछ और है। तो कुछ और में होता क्या है, या तो वो या तो उसका अपोजिट। तो आप देखिए कि स्केप के लेटर्स को जोड़ने पे क्या आएगा, ई आपका पांच हो गया, एस आपका नाइनटीन हो गया, सी आपका थ्री हो गया, ई ए आपका वन हो गया, पी सिक्सटीन हो गया और ई आपका फाइव हो गया, ठीक है। तो नौ पाँच चौदह, तीन सत्रह, अठारह छः चौबीस और पाँच उनतीस और दो और दो कितना हो जाएगा चार। मतलब इसके प्लेस वैल्यू को सीधे सीधे जोड़ेंगे तो फोर्टी नाइन आ जाएगा। फ्रीडम को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तो अट्ठारह और छः चौबीस, चौबीस और दस कितना होगा चौंतीस, चौंतीस और चार कितना होगा अड़तीस, अड़तीस और दस अड़तालीस, अड़तालीस और पाँच तिरपन, तिरपन में आपको तेरह जोड़ना है, तीन तीन छः पाँच एक छः, छाछठ आ जाएगा। ऑप्शन कौन सा, फोर।
चलिए ये क्वेश्चन करिए, 2022 का ये क्वेश्चन मुझे मतलब बढ़िया लगा, लगा कि हाँ थोड़ा सा टाइम तो जाएगा एक स्टूडेंट का इस पे, क्योंकि मेरा भी एक से दो बार सोचने पे ही मुझे समझ में आया। ठीक है, तो ये आप जरा क्वेश्चन खुद से जरूर एक बार वीडियो को पॉज करके ट्राई करिएगा। देखिए आपको डव का कोड गिवन है और डव का कोड क्या गिवन है, 1 1 2 2 2 1 4। सिमिलरली क्रो का कोड गिवन है और क्रो का कोड क्या गिवन है, 8 2 3 3 1 1। इसका कोड क्या है, इसका लॉजिक क्या है पता है आपको? जैसे कि इसमें तो पहली बात हुआ क्या है, क्रॉस हुआ है, ठीक है, दो दो की पेयरिंग हुई है। जैसे कि यहाँ पे ओ है, ठीक है, ओ का अपोजिट ओ होता है आपका एल, एल होता है 12, लेकिन माइनस वन करके क्या लिखा है 11। डी का अपोजिट होता है डब्ल्यू, डब्ल्यू होता है 23, लेकिन माइनस वन करके क्या लिखा है 22। उसी तरीके से वी का अपोजिट होता है ई, लेकिन माइनस वन करके 4, ई का अपोजिट होता है वी, लेकिन माइनस वन करके 21। सी का अपोजिट होता है एक्स, मतलब 24, लेकिन माइनस वन करके 23। आर का अपोजिट आई 9, माइनस वन करके 8। ओ का अपोजिट एल 12, माइनस वन किया है, और डी का अपोजिट 4, माइनस वन किया है। तो अगर हम मायना का कोड बनाए तो वाई का अपोजिट होता है बी, बी होता है 2, लेकिन माइनस वन करेंगे तो 1 आएगा। एम का अपोजिट होता है एन, यानी कि 14, माइनस वन करेंगे तो 13 आएगा। तो 1 1 3, कई ऑप्शन में आगे भी करना पड़ेगा। ए का अपोजिट होता है जेड, मतलब कि 26, माइनस वन करेंगे तो 25 आएगा। एन का अपोजिट एम होता है, एम आपका 13 होता है, माइनस वन करेंगे तो 12 आएगा। ऑप्शन कौन सा जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन। ये भी 22 का ही क्वेश्चन है। ओके, तो ये वीडियो का ये जो स्लाइड है ये आपके लिए है। आपको ये स्क्रीन पे जो चार क्वेश्चन दिख रहे हैं ये खुद से ट्राई करना है और कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताना है, ठीक है। तो इसको ट्राई करिएगा, कमेंट सेक्शन में अपना आंसर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, और अगर आपको लगता है कि वीडियो ज़रा सा भी किसी के लिए बेनिफिशियल हो सकता है तो उस तक पहुंचाइएगा ज़रूर। बस इतना काम करना है आपको। और अगर चैनल के सब्सक्राइबर नहीं है तो हमसे जुड़िए ताकि आगे भी आपको ऐसे वीडियोज़ मिलते रहे। और जब तक SSC CGL का एग्जाम नहीं होता है आपको इस तरह के और भी वीडियोज़ मिलते रहेंगे। बाकी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको 25 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेशन चाहिए या इस तरीके से टॉपिक वाइज वीडियो चाहिए। इससे मेरे लिए चयन करना थोड़ा इजी हो जाएगा कि मुझे किस तरह का कंटेंट क्रिएट करना है। Thanks a lot for being here and hopefully अगला वीडियो आपको कल मिल जाएगा। और आप लगातार चेक करते रहिएगा या फिर नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन आप जरूर क्लिक कर दिए ताकि आप कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thanks a lot.